दो इसमें एक पर्षाभाइटर में जिनका नाम वील इडिया हुआ है तू अने के जीवन फरचे के बारे में दिया हुआ है मतलब कि हमारे देश की सोतंतरता के लिए क्या क्या किया है विसकी सटेकर प्रफी प्रफेस करने पड़े हैं तोनी की पूरी जीवनी है जो इस चेप्टर में हम लोग पढ़ेंगे तो देखिए सबसे को लिए बिनायक दामोदर सावरकर, commonly known as a fearless freedom fighter, social reformer, writer, dramatist, poet, historian, political leader and philosopher मतलब कि जो वीर सावरकर हैं उनको इन सभी चीन नामों से जाना जाते हैं मतलब कि वो एक freedom fighter भी थे social reformer थे, समाच सुधारग इसको में लोग बोलते हैं, writer भी थे, dramatist, ना टकार भी थे, poet भी थे तो इन सब खुवियों के बारे में इस में में लोग पढ़ेंगे, तो देखिए यहां से वीर सावरकर's original name was बिनायक दामोदर सावरकर, मिन्सकी वीर सावरकर का असली नाम बिनायक दामोदर सावरकर था he was born on May 28, 18, 1883 in the village of भागूर, नियर नासिक, मतलब की वीर सावरकर का जन 28 मई 1883 को नासिक के नजदिक एक भागूर नाम गाम में हुआ था नासिक के माराश में पढ़ता है अपका, तो उसी बुला है कि उनका जन 28 मई 1883 को नासिक के नजदिक भागूर नाम गाम हुआ था he was one among four children born to दामोदर पंथ सावरकर and राधा भाई मतलब कि ए लोग चार लोग मतलब कि अपने परिवार में चार बच्चों में इसे एक थे मतलब कि इन से जो छोटे लोग थे दो तीन लोग उनका नाम दिया है दामोदर पंथ सावरकर and राधा भाई मतलब कि जो इनके बड़े भाई वान उन लोगों के बाद बदा है वीर सावरकर had his इनिटियल इनिटियल मतलब प्रारंबिक या जो जैसे माल जे छोटा बच्चे को जो मपढ़ने के लिए बेचते हैं तो स्टाइ्टिंग की जो इसकी पढ़ाई रहती उसको प्रारंबिक बोल जाता है इनिटियल बोल सकते है इनिटियल इजुकेशन एड़ शिवाजी स्कूल मतलब कि भीर सावरकर की प्रारंबिक शिच्चा सिवाजी नाम की स्कूल में हुआ और जब वी सावरकर नवर्स के थे तब इनकी मदर का डेथ हो गया सावरकर वाजे बॉर्ण रिबेल रिबेल मतलब बागी जो किसी के खिलाप हम लोग विद्रो करते हैं उसका अगेंस खड़े होते हैं या किसी की बातों का जो अन्या हो रहा है उसको न माने उसको रिबेल बोला जाता है एक सब्सक्राइब बूले तो बागी बोल सकते हैं आप लोग सावरकर वाजे बॉर्ण रिबेल जो वीर सावरकर थे वो बचपन से ही बागी थे और वो बचपन से ही अपनी बच्चों की छोटे बच्चों की गैंग बनाये थे और उस गैंग को किस नाम से जाना जाता था वानर से ना मतलब कि जब वो 11 वर्ष के थे तब ही उन्होंने अपनी इस गैंग को बनाया थे थैंको एवे नाइटे